आप ये बाल देख रहे हैं दोस्तों, कितने सिल्की लग रहे हैं ना और कितने शाइनी लग रहे हैं और एकदम स्मूथ जैसे कोई स्ट्रेटनिंग करवाई होगी। ये मेरी बेटी के बाल हैं दोस्तों और मैं अपनी बेटी के बालों में एक स्पेशल हेयर ऑयल लगाती हूँ जो मैंने खुद बना रखा है। तो वो ही हेयर ऑयल मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी दोस्तों। मार्केट में जो मिलने वाले हेयर ऑयल हैं दोस्तों, उसे अपने बच्चों के बालों में बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। उसमें काफ़ी सारे केमिकल, मिनरल ऑयल्स होते हैं।
आज
इसका जो हेयर ऑयल होने वाला वो स्पेशली मैंने बच्चों के हिसाब से बनाया है। तो अगर आप बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं, वैसे बड़े भी आप इस हेयर ऑयल को लगा सकते हैं और बहुत ही कमाल का हेयर ऑयल है दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं इस हेयर ऑयल को बनाना किस तरीके से है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एलोवेरा ली है। एलोवेरा के जो साइड्स के कांटे कांटे होते हैं उसको आप निकाल लीजिए। एलोवेरा एक तो आपके बालों को मॉइस्चराइज़ करेगा, आपके बालों को सिल्की बनाएगा, सॉफ्ट बनाएगा और उसकी हेयर ग्रोथ में भी बहुत अच्छे से काम करेगा। तो मैंने यहाँ पे मेरे पे छोटी छोटी कलियाँ थी एलोवेरा की, तो ये मैंने ले ली है चार से पाँच और इसे मैंने छोटे छोटे भागों में कट कर लिया है। बहुत कमाल का इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों बच्चों के लिए और बच्चों के सर पे आप कोई सा भी हेयर ऑयल नहीं लगा सकते हैं, तो एलोवेरा एक बेस्ट ऑप्शन है उसमें से। तो अभी इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स जाएंगे। तो इसमें सबसे पहले मैंने एक लोहे की कढ़ाई ले ली है दोस्तों। उसमें मैंने लिया है सबसे पहले 500 हंड्रेड एम एल coconut oil. कोई सा भी कोकोनट ऑयल आप यहाँ पे ले सकते हैं। कोकोनट ऑयल हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, स्कैल्प को क्लीन करने के लिए, डैंड्रफ को हटाने के लिए बहुत कमाल का हेयर ऑयल है दोस्तों। तो सबसे बेस्ट मुझे लगता है कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पे मैंने कोकोनट ऑयल लिया है। अगर आपके बच्चों को कोकोनट ऑयल सूट नहीं करता है तो इसकी जगह में आप मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी मैंने एलोवेरा कट करा था वो सारा मैं इस ऑयल के अंदर डाल दूँगी। फ्लेम आपको बिल्कुल सिम रखनी है दोस्तों, फ्लेम बिल्कुल भी तेज़ ना रखिएगा। अब आपको इसको चला लेना है अच्छे से थोड़ा। अब आपको क्या करना है, इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स ऐड करना है दोस्तों, वो है दोस्तों करी लीव्स। करी लीव्स हमारे फंगल इन्फेक्शन को हटाती है, हमारे हेयर ग्रोथ में बहुत अच्छे से काम करती है। तो यहाँ पे मेरे पे ड्राई करी लीव्स थी, अगर आपके पास फ्रेश कड़ी पत्ता है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो तीन चम्मच मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ता लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है दोस्तों alsi ke beej, जिसे हम फ्लैक्स सीड भी कहते हैं। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे alsi ke beej लिए हैं, दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे ले लिए हैं। अलसी के बीजों में ओमेगा थ्री होता है जो हमारे बालों को सॉफ्ट बनाता है, शाइनी बनाता है, हमारी हेयर ग्रोथ में बहुत अच्छे से काम करता है दोस्तों। और इसमें आप कोई भी मेथी नहीं डालेंगे, कोई कलौंजी नहीं डालेंगे क्योंकि, और ना ही कोई अनियन डालेंगे क्योंकि वो बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। ये जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट्स इसमें डाले हैं बिल्कुल सोच समझ के डाले हैं, बच्चों के हिसाब से डाले हैं।
तो बस आपको क्या करना है, इसको एकदम सिम फ्लेम में आपको पकाना है। कम से कम आपको इसको पकाने में 20 से 25 मिनट लग जाएगा। हाई फ्लेम में नहीं पकाइएगा, उससे क्या होगा, जितने भी इसके गुण हैं, न्यूट्रिशन है, वो सारे जल जाएंगे। तो इसलिए फ्लेम को एकदम लो कर दें, छोड़ दें और 20 से 25 मिनट बाद आएँ और आपका जो हेयर ऑयल है वो बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। बहुत कमाल का हेयर ऑयल है आपके बच्चों की हेयर ग्रोथ के लिए, बालों को शाइनी सिल्की बनाने के लिए। तो देखिए कुछ हद तक तो ऑयल पक चुका है। तो ऐसे ही करते करते आप बीच बीच में चलाते भी रहिए और 25 मिनट तक आपको इसे एटलीस्ट पकाना है। तो जब पकाते पकाते दोस्तों 20 से 25 मिनट हो जाएं तो उस स्टेज में आपको करना क्या है, गैस की फ्लेम को कर देना है आपको ऑफ और थोड़ा सा आपको इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। एकदम गरम-गरम हम किसी भी कंटेनर में इसे नहीं डालेंगे। तो ये हो चुका है तेल ठंडा, एकदम ठंडा नहीं होना है, नहीं तो कोकोनट ऑयल जम जाएगा दोस्तों। तो उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे बोल एंड एक छन्नी मैंने ली है और इस ऑयल को हम छानेंगे कि जितने भी पार्टिकल्स वगैरह हैं वो ऑयलिंग में करते टाइम हमारे बालों में ना लगे। तो मैं इसे पहले स्टेनलेस स्टील के जो भी कंटेनर है उसमें डाल रही हूँ, क्योंकि ये फिर पोर करने के लिए आसान रहेगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है दोस्तों एक ग्लास जार और उसमें मैं इसे फिल करके रख दूँगी। तो ये देखिए ये ऑयल हमारा आधे से ज़्यादा प्रिपेयर हो चुका है। अब इसमें एक इंग्रेडिएंट्स और डलेगा और ये ऑयल हो चुका है पूरी तरीके से फिल। तो थोड़ा सा मैंने क्या करा, इसे दूसरे कंटेनर में डाल दिया है और ये जो कंटेनर है ये देखिए मैंने आधा रखा है, इसमें अभी मुझे ऐड करना है दोस्तों कैस्टर ऑयल। बहुत कमाल का ऑयल है दोस्तों। तो अगर आपने मतलब ढाई सौ एम एल के करीबन कोकोनट ऑयल का जो ऑयल है वो बनाया तो कम से कम इसमें चार चम्मच, चार से पाँच चम्मच आप कैस्टर ऑयल के ऐड कर लीजिए। बहुत कमाल का तेल है हेयर ग्रोथ के लिए, आपके बालों को थिक बनाने के लिए, शाइनी बनाने के लिए, मोटा बनाने के लिए। तो इसे आप बच्चों के बालों में आसानी से यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो ये ऑयल मैंने स्पेशली अपनी बेटी और बेटे के लिए बनाया है। तो ये देखिए इसे अब मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये हमारा होममेड हेयर ऑयल बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है दोस्तों। इसे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। हाँ, अगर आपने ऑयल अच्छे से नहीं पकाया होगा तो उसमें हल्की सी फंगस सी आने लगेगी, तो इसे आप यूज़ मत करिएगा, नहीं तो आप इसे ट्वेंटी डेज़ के लिए बना के रख सकते हैं। ट्वेंटी डेज़ तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। अब आपको उसको यूज़ कैसे करना है बच्चों के सर पे, आप चाहें तो इसे डेली लगा सकती हैं। तो मुझे याद आया, मैं अपनी बेटी के बालों में ऑयल ही लगा रही थी, फिर मुझे सडनली से याद आया कि मुझे इसका वीडियो भी शूट करना है। तो आपको करना क्या है, बस इस ऑयल को लेना है और बच्चों की बालों की जड़ों में लगाना है। और जड़ों में लगाने के बाद आप अच्छे से हल्का सा मसाज भी करिएगा।
और इससे ना आपके बच्चों के बाल देखिएगा बहुत ही अच्छे हो जाएंगे, हेयर ग्रोथ नहीं है। अगर होते हैं किसी किसी बच्चों के बाल बहुत ही ज़्यादा पतले होते हैं, मोटे होने लगेंगे, थिक होने लगेंगे। तो इस तरीके से लगाने के बाद आप इसे डेली भी लगा सकते हैं, हेयर वॉश करने से पहले भी आप इसे लगा सकते हैं, जैसे आप कंफर्टेबल हैं दोस्तों। तो I hope दोस्तों आज की रेमेडी आपको मेरी ज़रूर पसंद आई होगी। तो पसंद आई होगी तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा।